अब जो ब्रुग डिसकास करें इस इस कॉल्ड किटो रॉलैक के बहुत ही फेमस ब्रेंड़ है टॉरडॉल टॉरडॉल इंजेक्शन की फर्म में भी अविलेबल होता है और मेजर ली उस डिसीज में इस्तेमाल जाए कोई हड़ी तूट जाए रोड एक्सिदेंट में तो यह लेए। टॉरडॉल बहुत ज़्जदेंगे इस्तेमाल होती इंहिस इसंहें कोई हो वह टो ऺकास करते हैं। ड्रग में इसमें हैं कीत हो यहिए कैंसर में इसीज़्े JAM इंप इंचुन वं में इक्टुन में इस्ति में के करेंबल आतो एनिसकी पहिंग कोई इस्तेमाल करता सिवियर एक्यूट पेन या फिर मॉडरेट पेन भी इस्तिमाल होती है अक्सर जिन लोगों के एक्सिटेंट बगारा हो जाते हैं सिवियर काइंड ऑफ पेन होता है उस वक्त उनको एक हाईली या पोटेंट एनलजेसिक की ज़रूरत है तो कीटो रोलैक वो एनलजेसिक है अगर तो ऑपियोईट लेवल पहें ऑपियोईट जैसे के मॉर्फीन वगरा होती है तो देखें इस नॉट इंडिकेटिव फर माइनर या क्रॉनिक पेन या नहीं करते हैं यह जो आपके पास है यह उनी सिवियर पेन में इस्तिमाल करते हैं और लॉंग टर्म के लिए इस् से अपने डोज इंक्रीज नहीं करने अगर तो इंट्रमस्कुलर लगा रहे हैं तो आप थोड़ी डोज बढ़ा सकते हैं यानि 60 mg की डोज आप लगा सकते हैं सिंगल डोज में या अगर 30 mg है तो एवरी 6 और आप दे सकते हैं पर और अगर टैबलेट की फॉर्म में ले रह किये कि मैक्सिमुम डोज इसकी 40 mg से ऊपर ना जाए पर डे वरना सिवियर टॉक्सिसिटी के चांसिस हो सकते हैं तो इसमें तो बहुत ज़्यादा सिदेशन है और एडिक्शन भी हो जाती है लोगों को या आप नॉर्मल पें में कीटो रोलेक को अवाइड करते हैं सिरफ स सिवियर पें में फिर इसका इस्तेमाल किया जाता है